निवेदन है कि इस बिटिया के लिए कुछ न कुछ मदद करें। पाँच रुपया, दस रुपया, बीस रुपया, पचास रुपया, हजार, दो हजार, पाँच हजार, दस हजार, जो भी कुछ बन पड़े इस बिटिया के लिए मदद करिएगा। ये बिटिया जन्म से अंधी है, आप देख सकते हैं इसका ये जो आंखें हैं ये आंखों से देख नहीं पाती है। नौ साल की उम्र है पर ये बिटिया दुनिया को देखना चाहती है, लोगों को देखना चाहती है।
फुरकत की हजारों रातों से एक रात सुहानी मांगी थी, मांगी थी।
इनका इलाज पैसों के कारण नहीं हो सका और ये ज़रूर करेंगे, सबकी किए हैं तो हमारी भी करेंगे, क्योंकि हमारी तो बेटी है और बेटी ऐसे है तो अच्छा नहीं लगेगा किसी को। हम जानते हैं सब लोग हमारी मदद ज़रूर करेंगे।
ओ तुझको मुबारक ऐ माली और नरगिस चंदा ऐ जूली।
दर्शकों से हम हाथ जोड़ के निवेदन करते हैं, हम ऐसे तमाम चैनल पर आ चुके हैं, फिलहाल अभी तो मदद नहीं हुई है, पर मुझे विश्वास है कि मदद ज़रूर होगा आगे।
हमारे साथ एक माँ और एक बेटी है। बेटी जन्म से अंधी है। इस वक्त आपको मैं बता दूं कि बेटी की उम्र नौ साल की है। अभी इनका एक वीडियो हमारे चैनल पे काफ़ी समय से भी चल रहा था, उसमें भी जो दर्शक थे तमाम जो है कि अपना प्यार और दुलार दिए थे। फिलहाल अभी हमारे साथ ये मौजूद है ये बिटिया जिसका नाम दिवांशी और सिमरन है, इसका दो दो नाम है। यहीं दूसरी ओर इनकी मम्मी है, इनका नाम सीमा है। इनका यूट्यूब चैनल भी है और ये यूट्यूब चैनल बनाने का कारण है कि इनकी बिटिया का इलाज हो सके और कुछ पैसा मिल जाए तो इनकी बिटिया का इलाज हो जाए। इसी कारण ये यूट्यूब पे चैनल बनाई है। तमाम ऐसे वीडियो वायरल होते रहते हैं जो यूट्यूब के लिए एक चैलेंज होता है। आज चैलेंज का कारण है कि ये बिटिया जन्म से अंधी है। आप देख सकते हैं इसका ये जो आंखें हैं ये आंखों से देख नहीं पाती है। नौ साल की उम्र है पर ये बिटिया दुनिया को देखना चाहती है, लोगों को देखना चाहती है, पर ये देख नहीं पा रही है। फिलहाल अभी इनकी मम्मी है, इनसे भी थोड़ा बातचीत करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि काफ़ी समय गुजर गया है, नौ साल की इसकी उम्र भी हो गई है, आप कहाँ कहाँ गई हैं, किस मुसीबतों से आपको झेलना पड़ा है और आपकी मदद हो पाई है या नहीं हो पाई है। ये बताइए बेटा, गाना बहुत अच्छे तरीके से गाती हैं आप और जो आपको देख रहे हैं काफ़ी लोग आपको प्यार दुलार भी देते हैं। लोग चाहते हैं कि एक गाना कोई गाना हो और जो लोगों के बीच में आप रखें।
कि तुम मेरे साथ चल नहीं सकते,
गम के सांचे में ढल नहीं सकते, हम गिरेंगे तो संभल जाएंगे, आप गिरेंगे तो संभल नहीं सकते। फुरकत की हजारों रातों से एक रात सुहानी मांगी थी, मांगी थी।
फुरकत की हजारों रातों से एक रात सुहानी मांगी थी, जो फूलों की बोझ से दब जाए, जो फूलों की बोझ से दब जाए, हमने ऐसी जवानी मांगी थी, मांगी थी। फुरकत की हजारों रातों से एक रात सुहानी मांगी थी, मांगी थी। हो तुझको मुबारक ऐ माली और नरगिस चंदा ऐ जूली, हो तुझको मुबारक ऐ माली और नरगिस चंदा ऐ जूली, हमने तो भगत गुल सन से तेरी, हमने तो भगत गुल सन से तेरी एक रात की रानी मांगी थी, मांगी थी। फुरकत की हजारों रातों से एक रात सुहानी मांगी थी, मांगी थी।
हाँ, फिलहाल अभी आपने देखा कि सिमरन और उनकी मम्मी सीमा मिलकर के जो कहते हैं ड्यूट जो गाना गाए दोनों साथ में, आ, कहीं ना कहीं ये बहुत अच्छा गाना है, बहुत बढ़िया भी लगा और जो दर्शक देख रहे होंगे उनको भी काफ़ी अच्छा लगेगा, ये हमारा विश्वास है। आ, कहीं ना कहीं अब इनकी मम्मी से थोड़ा बातचीत करेंगे कि आखिर इस बिटिया का अभी तक इलाज क्यों नहीं हो पाया। सीमा जी ये बताइए, अभी तक नौ साल की उम्र हो गई है, बिटिया की इलाज कभी अभी तक क्यों नहीं हो पाया?
इनका इलाज पैसों के कारण नहीं हो सका और कई हॉस्पिटल में लेके गए, सरकारी हॉस्पिटल में, लेकिन वहाँ से रेफ़र करते हैं प्राइवेट हॉस्पिटल हैदराबाद में, तो इसलिए इलाज नहीं हो सका।
इसलिए इलाज नहीं हो सका। आज आप YouTube पर आती हैं, सोशल मीडिया पे आती हैं और लोगों से मदद मांगती हैं। जो लोग आपको देख रहे हैं उनसे क्या कहना चाहती हैं, क्योंकि आप एक विश्वास के विश्वास के चलते YouTube पर आई हैं सोशल मीडिया पे और लोगों से मदद मांग रही हैं, क्या लगता है कि लोग आपकी मदद करेंगे?
जी ज़रूर करेंगे, सबकी किए हैं तो हमारी भी करेंगे, क्योंकि हमारी तो बेटी है और बेटी ऐसे है तो अच्छा नहीं लगेगा किसी को, हम जानते हैं सब लोग हमारी मदद ज़रूर करेंगे।
इसके पहले आपने सुना होगा कि बिहार में ऐसे तमाम केस आए थे जो यही दर्शक हैं मिलकर के आज लोगों का भला कर दिए हैं। एक माँ को विश्वास है कि मेरी बिटिया का इलाज हो पाएगा, यही जो दर्शक जो देख रहे हैं यही लोग मिल करके एक बिटिया का मदद करेंगे और एक माँ को माँ की मदद करेंगे और बिटिया फिर सबके लोगों की तरह फिर से देख पाएगी। मैं अच्छा ये बताइए सिमरन, लोग जो देख रहे हैं वो आपकी मदद करेंगे?
हाँ।
आपकी मदद करेंगे। आपको विश्वास है?
हाँ।
आपको विश्वास है। जो लोग आपको देख रहे हैं वो उनसे आपका विश्वास है कि वो लोग आपकी मदद करेंगे। और आप क्या चाहती हैं, लोगों से क्या कहना चाहती हैं?
मैं ये कहना चाहती हूँ कि, कि मेरा आँखें नहीं ठीक है और मैं मेरा आँखें ये सब जन्म से हुआ है।
हम्म। हम्म। इस बिटिया का कहना है कि मेरा आँख ही नहीं ठीक है और मेरा आँख ही जन्म से है। इसकी 9 साल उम्र है, अभी तक ये देख नहीं पा रही है। कहीं ना कहीं मेरा भी निवेदन है तमाम ऐसे जो दर्शक हैं इस बिटिया के लिए कुछ ना कुछ मदद करें। 5 रुपया, 10 रुपया, 20 रुपया, 50 रुपया, 1000, 2000, 5000, 10,000, जो भी कुछ बन पड़े इस बिटिया के लिए मदद करिएगा। इनके इनका अकाउंट नंबर है, इनका अकाउंट नंबर स्क्रीन पर चलता आपको दिख जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दिया हूँ, वहाँ जाके आप विजिट कर सकते हैं और सीधा इनके अकाउंट पे जाइएगा, जो भी आपसे बन पड़ता है इनकी मदद करिएगा। सीमा जी ये बताइए, आप भी गाना गाती हैं, बिटिया भी गाना गाती हैं, बिटिया को क्या बनाना चाहती हैं आप?
सिंगर बनाना चाहती हूँ।
सिंगर बनाना चाहती हैं। क्यों, आप भी गाना गाती हैं, आप भी सिंगर ही हैं?
जी। जी।
आप भी सिंगर हैं, बिटिया को भी सिंगर बनाना चाहती हैं। और कहीं ना कहीं इसकी जो आवाज़ है, इसकी आवाज़ में कहते हैं माँ सरस्वती की देन है जो इसकी कंठ में जाकर बैठ चुकी है और इसी का इसी कारण इसकी आवाज़ जो है बहुत बढ़िया है, बहुत सुरीली आवाज़ है।
जी।
सीमा जी, जो तमाम दर्शक देख रहे हैं आपको, वो चाहते हैं कि कोई गाना हो जो गुनगुनाए आप।
जी। छुप गए सारे नजारे ओए क्या बात हो गई, छुप गए सारे नजारे ओए क्या बात हो गई, तूने काजल लगाया दिन में रात हो गई, तूने काजल लगाया दिन में रात हो गई, मिल गए नैनों से नैना ओए क्या बात हो गई, मिल गए नैनों से नैना ओए क्या बात हो गई, दिल ने दिल को बुलाया मुलाकात हो गई, दिल ने दिल को बुलाया मुलाकात हो गई, तुम नहीं आना हमें न बुलाना कि मारेगा ताना जमाना, तुम नहीं आना हमें न बुलाना कि मारेगा ताना जमाना, सावन आने का कोई मतलब होगा, बादल छाने का कोई मतलब होगा, तू चली आए तो हाय ओए क्या बात हो गई, तू चली आए दुहाई ओए क्या बात हो गई, तूने चुनरी लहराई बरसात हो गई,
तूने चुनरी लहराई बरसात हो गई।
फिलहाल अभी आपने देखा कि सीमा जिस तरीके से गाना गाई, कहीं ना कहीं ये बहुत अच्छा लगा और बहुत बढ़िया गाना है। इनकी बेटी आ, सिमरन और दिव्यांशी, इनका दो दो नाम है, ये भी सिंगर हैं और इनकी मम्मी का ये भी कहना है कि मैं बिटिया को सिंगर बनाऊंगी। और मैं सबसे अहम बात यह है कि सिंगर बनाने से पहले इस बिटिया को पढ़ाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि शिक्षा बहुत ज़रूरी है। और आ, कहते हैं एक नारा भी चला था, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ के कारण ये बिटिया है जब ये देख ही नहीं पाती है तो क्या पढ़ेगी क्या बचेगी। कहीं ना कहीं ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि इस बिटिया को शिक्षा देना जरूरी है या अंधेरे में ढकेलना जरूरी है। ये दर्शकों से इसका एक चैलेंज है और दर्शकों से ये निवेदन भी करना चाहती है। गाना हो सुना हुआ।
खा गईलो जिंदगी जान मोहब्बत के खेल में, खत्म कैलो जिंदगी जान मोहब्बत के खेल में। मन करे अभी, मन करे अभी कटा जाई रेल में।
सीमा जी चलते चलते अभी क्या कहिएगा जो तमाम दर्शक आपको देख रहे हैं?
दर्शकों से हम हाथ जोड़ के निवेदन करते हैं, हम ऐसे तमाम चैनल पर आ चुके हैं, फिलहाल अभी तो मदद नहीं हुई है, पर मुझे विश्वास है कि मदद ज़रूर होगा आगे।
हम्म। फिलहाल इनका कहना है कि तमाम ऐसे चैनलों पर ये आ चुकी हैं, अभी तक इनका कोई मदद नहीं हुआ है। फिलहाल ये आस नहीं तोड़ी है और इनका एक विश्वास है कि जरूर यही जो दर्शक हैं यही लोग हमारे मदद करेंगे, हमारी बिटिया को हम इसकी आंखें वापस दिलाएंगे। फिलहाल आपकी क्या राय है, आप किस नज़रिए से वीडियो को देखते हैं, इस बिटिया की किस तरीके से आप मदद करेंगे? फिलहाल मिलते हैं किसी और दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।